फ्रेंड्स, ये कहानी का दूसरा भाग है। अगर आपने इससे पहले वाली स्टोरी नहीं सुनी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक है, आप वहां जा कर के सुन सकते हैं। हर रोज़ स्टोरी का नया भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। उदिति घर आ जाती है, पर अभी तक वो सिंघानिया मेंशन के बारे में ही सोच रही थी। पहले कभी किसी ने उससे ऐसे बात ही नहीं की थी, इतनी बेरुखी और बदतमीजी से। ये बात उदिति को दिल ही दिल में किसी फांस जैसे चुभ रही थी। एक तो घर की लाडली, दूसरी इतनी प्यारी और मासूम कि कोई चाह कर भी उससे कभी कुछ गलत कह ही नहीं पाता था। उसका स्वभाव भी इतना सभ्य था कि कोई उससे बात करे तो बिना प्रभावित हुए नहीं रह सकता था। शायद यही कारण था जो उदिति इतना उदास हो गई थी। उदिति चॉकलेट खाए जा रही थी और बस आदित्य ने जिस तरीके से बात की थी उसी के बारे में सोची जा रही थी। उदित को जब भी कोई टेंशन होती थी तो वो मीठा बहुत खाती थी और आज तो उसने चार पैकेट ख़त्म कर दिए। सुहाना ये देखकर थोड़ी टेंशन में आ जाती है। कुछ देर तक तो वो कुछ नहीं बोलती है, लेकिन जब उदित बिना रुके चॉकलेट खाती जाती है तो उसे उसके पास आना ही पड़ता है। सुहाना उदित के सर पर हाथ फेरकर, बेटू कुछ हुआ है क्या आज? उदित, अरे नहीं दी, वो तो ऐसे ही। उदित मुस्कुराते हुए कहती है, सुहाना बेटू कुछ तो हुआ है, आपको पता है ना, अगर हमें नहीं भी बताएंगे फिर भी हमें पता चल ही जाना है, इसलिए चलिए अच्छे बच्चों जैसे जल्दी जल्दी बताइए क्या हुआ है जिससे आपका मूड इतना अपसेट है। उदित की हंसी गायब हो जाती है और वो उदास हो जाती है। सुहाना ने नोटिस किया इस बार उदित की पलकें नम थी। सुहाना जानती थी उदित छोटी मोटी बातों पर रोने वाली लड़की नहीं है। उसने उदित का सर अपनी गोद में रखा और बोली, बेटू क्या हुआ है आपको? किसी ने कुछ कहा है क्या आपसे? हमें बताओ। सुहाना उसके बालों में अपनी उंगलियां फिराने लगती है। उदित सारी बातें सुहाना को बताती है और बताते बताते रोने लगती है। उदित उठकर बैठते हुए, दी उस दिन हमने गलती की थी, अचानक से उनके फंक्शन में चले गए थे, लेकिन उन्हें भी तो समझना चाहिए था कि इंसान को ज़रूर कोई इम्पोर्टेंट काम होगा, तभी उसने ऐसा किया। अगर वो उस बात के लिए हमें सुनाते तो हम ज़रा सा भी बुरा नहीं मानते, लेकिन आज तो उन्होंने खुद ही बुलाया था, फिर भी उन्होंने हमारी इंसल्ट की। कितने बदतमीज़ है वो मॉन्स्टर सिंघानिया। उनकी फैमिली के बाकी सब लोग कितने अच्छे हैं, हम समझ नहीं पा रहे इतने अच्छे लोगों के साथ रहते हुए भी कैसे कोई इतना बुरा हो सकता है? वो इंसान है ही नहीं, मॉन्स्टर है मॉन्स्टर। सुहाना उदित को वापस अपनी गोद में लिटाकर, बेटू ऐसे किसी के बारे में अच्छे से जाने बिना कोई राय नहीं बनानी चाहिए। हो सकता है आपके लिए उनके मन में जो गुस्सा था वो किसी तरीके से निकल ना पाया हो और आपको देखते ही फूट पड़ा हो, या हो सकता कुछ ऐसा हुआ हो उनके साथ उनके बीते दिनों में जिसने उन्हें ऐसा बना दिया हो। जैसा कि आप कह रही हैं कि उनके घर में सब अच्छे हैं, तो ये भी हो सकता है कि वो खुद भी अच्छे हो लेकिन खुद को बुरा दिखाते हो। अब आप ये मीठा खाना बंद करके खाना खा लेंगी तो शायद आपका दिमाग खुद काम करने लगे, वरना ये ऐसे ही फालतू की बातों को सोचता रहेगा और आपके इत्तू से सर में सर दर्द होने लगेगा। उदित, कितनी अच्छी हो आप, काश हर कोई आप जैसा होता, अच्छे से हर चीज़ समझाने वाला। आप हर बात के पॉइंट्स को इतने अच्छे से बताते हो, चाहे फिर वो निगेटिव हो या पॉजिटिव। आप ठीक कह रही हैं, चलिए खाना खा लेते हैं वरना बुआ जी अभी शुरू हो जाएंगी और फिर उन्हें आप भी नहीं समझा पाओगी। दोनों खाना खाने आती हैं। आज उदित ज़्यादा नहीं बोलती है, बस चुपचाप खाना खाती रहती है। तो बुआ जी सुहाना से पूछती है, सुहाना बिटिया का हुआ है तूफान मेल को, ऐसे चुप चुप काहे लगी रही है? सुहाना, कुछ नहीं बुआ, बस थोड़ा सर दर्द कर रहा है। बुआ, बिटिया जितना मीठा ई खाती है ना, सर दर्द का तो पता नहीं, पर दांत दर्द जरूर हो जाएगा। सब हंसने लगते हैं। उधर सिंघानिया मेंशन में नीरो कमरे में आते हुए, आदित्य तुझे उनसे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी। आदित्य, उनसे किनसे, देश के प्राइम मिनिस्टर से या प्रेसिडेंट से? नीरो, तुझे पता है मैं किसकी बात कर रहा हूँ? आदित्य, हाँ तो उसे इतनी इज्जत देने की ज़रूरत नहीं है, वो थी ही ऐसे बात करने लायक। कितनी बदतमीज थी, जब कोई गलती करता है तो सॉरी बोलता है, पर ये तो उल्टा जवाब दे रही थी। ऐसे लोगों को उनके हिसाब से ही ट्रीट करना चाहिए। नीरो, पहली बात उन्होंने नहीं, तूने बदतमीजी की थी, और दूसरी बात गलती के पता लगते ही उन्होंने सॉरी बोला था, पर जब तू गुस्से में होता है तो तुझे कुछ पता ही नहीं चलता है। इस बार गलती तेरी थी। आदित्य, मेरी गलती? दिमाग ठीक है ना तेरा? आदित्य राय सिंघानिया कभी गलती नहीं करता है लोगों को समझने में, एक बार देख के बता सकता हूँ कि कौन कितने पानी में है। नीरो, देख बेटा, ये अपना आदित्य सिंघानिया लुक ऑफिस के लिए रख, हाँ अभी मेरे लिए तू सिर्फ आदि है, समझा? और इस बार तू गलत है। वैसे मैं तुझे क्यों समझा रहा हूँ, कौन हूँ तेरा, एक एम्प्लॉय बस। जा रहा हूँ मैं सिंघानिया सर।
नीरो जाने लगता है पर आदित्य उसका हाथ पकड़ लेता है तो नीरो दूसरी तरफ देखने लगता है। आदित्य, अगर गुस्सा है तो थप्पड़ मार ले, पर छोड़ कर मत जा यार। और तू बस मेरा एम्प्लॉय नहीं है, मेरा भाई, मेरा दोस्त है। बोलते हुए आदित्य की आंखों में आंसू साफ दिखाई दे रहे थे। आदित्य आगे बोलते हुए, तू ही तो है जिससे मैं अपने दिल की बातें कर पाता हूँ। हाँ माना मैंने कि मुझे वो सब नहीं बोलना चाहिए था, पर मैं मेरे गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाता हूँ। उस पर वो भी तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी, जाने क्या क्या बोले जा रही थी। आदित्य अपने आंसू रोक नहीं पाता है। नीरो जो अब तक चुप होकर सारी बातें सुन रहा था, आदि को ऐसे देखकर उससे रहा नहीं जाता है। नीरो, क्या भाई तू भी, मैं कहाँ जाऊँगा तुझे छोड़ के? पता है मुझे कि तू गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाता है, और ये भी कि तू सॉरी होगा भी तो भी नहीं बोल पाएगा। चल मैं बोल दूंगा तेरी तरफ से, चल अब आंसू पोंछ ले, वरना अगर किसी ने देखा तो क्या बोलेगा। आदित्य राय सिंघानिया रोता भी है, ये सीक्रेट सिर्फ तेरा मेरा सीक्रेट है। दोनों हंसने लग जाते हैं। नीरो, वैसे वो है कितनी प्यारी, और नाम क्या था उनका? आदित्य, उदिति मिश्रा। नीरो चौंकने का नाटक करते हुए, तुझे उसका नाम कैसे पता? जहाँ तक मुझे पता तो अभी दो ही बार मिला है उनसे। बोल बेटा। भौं को उठाकर आदित्य को घूरते हुए नीरो ने कहा। आदित्य, नीरो बेटा, जब कोई मुझसे टकराता है तो मैं उसकी पूरी जानकारी लेकर ही रहता हूँ, उसका भूत, भविष्य, वर्तमान सब। और यहाँ तो इसने सीधे सामने से पंगा लिया था, इसे कैसे छोड़ देता? आदित्य दूसरी तरफ देखते हुए बोला। हालांकि उसने जो बात अभी नीरो को बताई थी वो खुद उससे सहमत नहीं था, क्योंकि आज तक कभी भी आदित्य को किसी लड़की का नाम इतने अच्छे से नहीं याद रहता था। नीरो, क्या हुआ आदि, क्या सोच रहा है उदित जी के बारे में? वैसे तो आदित्य उसी के बारे में सोच रहा था, पर यह जाहिर नहीं होने देता चाहता था। तो उसने पास रखा तकिया नीरो के ऊपर फेंका। नीरो झुक गया और तकिया सामने से आ रही वंदना के मुंह पर लगा। दोनों साथ में, दी आपको लगी तो नहीं? वरना हमें तो नहीं लगी, पर आप दोनों को ऐसे हंसता हुआ देखकर हमारी नज़र जरूर लग जाएगी। आकाश, और मेरी भी। वैसे हो क्या रहा यहाँ? भाइयों? आदित्य, कुछ काम था क्या दी? और आकाश आपको? आकाश, क्यों भाई, बिना काम के हम आपके पास नहीं आ सकते क्या? आदित्य के पास बैठते हुए आकाश बोला। आदित्य, तू तो मेरा छोटा पैकेट है, कभी भी आ सकता है। वरना, और हम कब आए सिंघानिया सर? क्योंकि जिस तरह का आज आपका एटीट्यूड था उससे तो यही लग रहा था कि अब आपसे पूछकर हर काम करना होगा।
वंदना के कहते ही आकाश और नीरव भी वंदना के साथ खड़े होकर आदित्य की ओर देखने लगे। आदित्य, क्या दी आप बिना, आपको ये सब कहने की ज़रूरत नहीं है। आप जानती हैं उस वक्त मैं गुस्से में था। वंदना जी, आप और आपका गुस्सा अब तक हम इसे बड़े दिल से झेलते आ रहे हैं, ये सोच कर कि आप कभी किसी लड़की को हर्ट नहीं कर सकते, लेकिन आज तो आपने वो महान काम कर दिया। आदित्य कान पकड़ के, ये आज पहली और आखिरी बार था, आज के बाद ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वंदना, वादा? आदित्य, पक्का वादा। वंदना जी, ठीक है, अब वादा कर लिया है तो फिर आपको उदित जी से सॉरी बोलना पड़ेगा। आदित्य, क्या सॉरी? और वो भी उसे? वंदना बनावटी गुस्से में, क्या? आदित्य हाथ जोड़ के, जो आज्ञा देवी मैया। सब साथ में जोर जोर से हंसने लगते हैं, उनकी आवाज़ें नीचे तक आती हैं। नानी और मामी जी भगवान से प्रार्थना करती हैं कि ये चारों ऐसे ही हमेशा खुश रहें। इधर उदित और उसकी दी भी हंसते हंसते सो गई। इतने ड्रामे के बाद भी आज उदित और आदित्य अपने परिवार के साथ खुश थे और कल से अनजान भी। दूसरे दिन सुबह उदित सुबह उठकर बुआ से जॉब इंटरव्यू देने की बात करती है। दरअसल यहाँ आने से पहले ही उदित ने दिल्ली की कुछ टॉप फैशन डिजाइनर कंपनियों में जॉब के लिए अप्लाई कर दिया था। आज उसका पहला इंटरव्यू था। बुआ जी, लेकिन बिटिया ये नौकरी वाकरी करने की क्या ज़रूरत है, तुम हियाँ मौज मस्ती खातिर आई हो, वो करो बस, बाकी सब कुछ अपनी ये बुआ पर छोड़ दो। उदित बुआ के गाल खींचकर, ऐसे कैसे छोड़ दें किशन कन्हैया, इतनी पढ़ाई और डिग्री का अचार थोड़े डालना है। अब जब तक यहाँ है कुछ काम कर लेते हैं, क्या पता कल दीदी की शादी में काम आ जाए। वैसे भी ये जॉब हम अपने लिए नहीं माँ पापा के लिए करना चाहते हैं, और फिर हम लखनऊ में भी जॉब करते थे ना। बुआ, बिटिया वो अपना देश था, वहाँ सब अपने थे, भूले भटके कभी देर हो जाती तो वो घर तक छोड़ जाते थे। ये दिल्ली है, यहाँ ऐसी ही नौकरी नहीं मिलती है। हमारी तो किसी बड़े आदमी से पहचान भी नहीं है, और उस पर नौकरी देने के बहाने लोग जाने का का करे लगे हैं। उदित, जानते हैं बुआ, यहाँ बिना कनेक्शन के जॉब नहीं मिलती है, लेकिन हम जहाँ इंटरव्यू देने जा रहे हैं वहाँ किसी ऐसे को जानते हैं जो हमारी हेल्प कर सकता है। बुआ, इक्के दिन में ऐसी कौन सी पहचान हो गई यहाँ तुम्हारी बिटिया? उदित, कल जिनके यहाँ साड़ियों का ऑर्डर देने गए थे ना, वहाँ हमें नीरव जी मिले थे, बहुत बड़े मैनेजर हैं, यहाँ की सारी कंपनियों के बारे में जानते हैं, कहीं ना कहीं तो बात पक्की कर ही देंगे। बुआ जी, लेकिन कबहू कोनो और डिमांड करे लगा तो? उदित, अरे बुआ वो बहुत अच्छे इंसान हैं, बिल्कुल तुम्हारे किशन कन्हैया जैसे। बुआ, हट पगले, तुम किशन कन्हैया का जोड़ इन आदमियों से लगा रही हो, खुद तो पाप कर रही हो, हमको भी इसका भागी बना रही हो। किसी तरह नीरो का नंबर पता करती है और उसे कॉल करती है। उदित, क्या हम नीरो सिंघानिया से बात कर रहे हैं? नीरो, जी, अब आपने नीरो को कॉल किया है तो उन्हीं से बात करेंगी ना? उदित, हम उदित बोल रहे हैं, याद है आपको कल हम आपके घर आए थे? नीरो अपनी खुशी को छिपाते हुए, अरे आपका नाम ही काफ़ी है उदित जी, आपको कैसे भूल सकते हैं हम, और कल के बाद से तो पूरे घर को सिर्फ आप ही याद हैं। उदित, धन्यवाद, वैसे हमें आपसे कुछ काम था। नीरो, ये तो हमारी खुशकिस्मती है कि हम आपके काम आए, वैसे क्या काम था? उदित, दरअसल आज हमारा इंटरव्यू है द रॉयल्स कंपनी में, लेकिन हम वहाँ किसी को नहीं जानते, तो क्या आप हमारी कुछ मदद कर सकते हैं? नीरो, ये तो वही बात हो गई कि मंदिर के बाहर खड़े होकर पुजारी से पूछ रहे हो कि प्रसाद मिलेगा या नहीं। उदित, हम समझे नहीं, आप क्या कह रहे हैं? नीरो, अरे भाई द रॉयल्स हमारी ही कंपनी है, बस आप एक बार यहाँ आ जाइए, समझ लीजिए आपकी जॉब पक्की। वैसे भी हमारे यहाँ सेक्रेटरी की पोस्ट खाली है, अगर आपको सही लगे तो ये हमारे लिए बड़ी अच्छी बात होगी। नीरो मन ही मन में सोच लेता है कि यहाँ ऑफिस में रहने से उदित आदित्य के ज़्यादा से ज़्यादा करीब रह सकती है। उदित आदित्य के बारे में सोचने लगती है कि जिस शख्स ने घर में कदम रखने पर इतना हंगामा किया था, ऑफिस जाने पर तो वो मार ही डालेगा। नीरो ने जब उदित को सोच में डूबा देखा तो बोला, आप आदित्य के बारे में मत सोचिए, वैसे भी उसका ऑफिस और आपका डिपार्टमेंट अलग होगा, आपका उससे मिलना जल्दी नहीं होगा। उदित, लेकिन अगर कभी हुआ तो? नीरो, तो क्या आप उनसे कम हैं क्या? वो क्या कहीं के लॉर्ड गवर्नर हैं जो आप पर हुक्म चलाते रहेंगे? आप उसकी कंपनी में काम करेंगी बस। और फिर एक बात बताइए, आप उससे डरती हैं क्या? मुझे तो लगता है उसे सबक सिखाने के लिए आपको यहाँ ज़रूर होना चाहिए। ये ज़रूर माता रानी का इशारा है कि आप उनकी अकड़ तोड़ें। आपको याद है कल उन्होंने आपके साथ कैसा बिहेवियर किया था? नीरो उदित को उकसाने का काम कर रहा था और अब ये तरीका काम भी कर गया था। उदित, सही कहा आपने, हम उन जैसे बदतमीज से क्यों डरे, वैसे भी उन्हें सबक सिखाने की ज़रूरत है, तो क्यों ना ये नेक काम हम ही करें। अपनी योजना को कंप्लीट होते देख नीरो खुश हो जाता है। उसने उदित से कहा, तो ठीक है, डेढ़ बजे आ जाइए ऑफिस। उदित, ठीक है, हम आ जाएंगे। उदित दही शक्कर खाकर इंटरव्यू के लिए निकल जाती है। द रॉयल्स कंपनी पहुंचकर वो नीरो को फ़ोन करती है। मनी मन वो घबरा रही है कि गलती से भी उसकी मुलाकात कहीं मॉन्स्टर सिंघानिया से ना हो जाए। नीरो वेटिंग रूम में आकर उदित को बैठे देखता है। वो उसका वेलकम करता है और फिर सब कुछ समझाकर इंटरव्यू रूम तक छोड़ कर आता है। इंटरव्यू लगभग आधे घंटे चलता है। इंटरव्यू कंप्लीट करके उदित बाहर आती है। वो बहुत टेंशन में रहती है कि उसका सिलेक्शन होगा भी या नहीं। नीरो उसकी इस बेचैनी को भांप कर कहता है, आप चिंता ना करें, इंटरव्यू में तो आपको ही सिलेक्ट होना है। नीरो अपने मन में, क्योंकि इसके सारे इंतज़ाम मैंने पहले ही कर दिए हैं। दरअसल नीरो ने पहले इंटरव्यू को कॉल कर दिया था कि ये जॉब उदित को ही देनी है। थोड़ी देर बाद रिजल्ट आता है और उदित को सेक्रेटरी के तौर पर चुन लिया जाता है। नीरो, मुबारक हो, तुम कल से ऑफिस ज्वाइन कर सकती हो या चाहे तो अभी से। उदित, पहली बात तो धन्यवाद, ये आपकी हेल्प के बिना नहीं हो पाता, और दूसरे हम अभी से ही काम शुरू करना चाहते हैं। नीरो, ठीक है, ऊपर जाकर जो फर्स्ट केबिन है वही तुम्हारे बॉस का केबिन है। नीरो अपने केबिन की तरफ इशारा करके कहता है, वैसे तुम कर तो लोगी ना? उदित, हाँ बिल्कुल। उदित ने हाँ तो बोल दिया था, पर वो डर भी रही थी कहीं उसका बॉस मास्टर सिंघानिया ही ना हो। वैसे भी ऑफिस तो उसी का था। सोचते सोचते उदित नीरो के केबिन के बजाय आदित्य के केबिन में लॉक कर देती है। Udit, may I come in sir? Aditya, yes come in. Aditya जैसे ही सर उठाता है वहाँ उदित को वहाँ देखकर चौंक जाता है। आदित्य, तुम यहाँ? उदित, आप? आदित्य अपने केबिन में उदित को देखकर वापस चौंक जाता है। उसे समझ ही नहीं आता कि यह ऑफिस में क्या कर रही है। एक बार वो खुद के सर को झटक कर वापस फिर से उदित के चेहरे की ओर देखता है। कहीं ना कहीं उसके दिमाग में ये बात आती है कि क्या उदित सच में उसके केबिन में है या ये सिर्फ उसकी एक इमेजिनेशन है। तभी उदित ही बोलती है, उदित सर, मैं Udit Mishra, I am so sorry sir, actually मैं गलती से आपके केबिन में आ गई थी। दरअसल मुझे आपके जस्ट पास वाले केबिन में जाना था। आदित्य अपने माथे पर उंगली रखकर खुद को शांत रखने की कोशिश करते हुए, गलती से आपका क्या मतलब है मिस मिश्रा? ये क्या कोई पार्क है जो तुम गलती से आ गई? उदित, नहीं सर, वो हम। उदित की आवाज़ लगभग गायब हो गई थी। आदित्य, हम वो क्या? हाँ वैसे तो हर बात का जवाब होता है तुम्हारे पास, तो फिर अभी क्या हो गया? उदित सारी हिम्मत इकट्ठी करके, सर हमने आज ही आपका ऑफिस एज सेक्रेटरी ज्वाइन किया है। हमें बॉस के केबिन में जाना था पर फर्स्ट टाइम है इसलिए गलत केबिन में आ गए। I am so sorry sir. Aditya लगभग उठते हुए, व्हाट द हेल, तुम्हें किसने अपॉइंट किया? आदित्य नीचे रिसेप्शन पर फ़ोन करता है, quickly send Neero to my cabin. Receptionist ने नीरो के पास ये मैसेज पहुंचाया और नीरो भागता हुआ आदित्य के केबिन की तरफ आया, क्योंकि उसे पता था कि जरूर उदित ने कोई गलती कर दी है। अगले ही पल नीरो आदित्य के केबिन में था हाँफते हुए, क्योंकि वह चार फ्लोर सीढ़ियों से जो आया था। Nero, yes sir. Aditya, mister Nero, आपने मिस मिश्रा को किस डिपार्टमेंट के लिए अपॉइंट किया है? नीरो, सर सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए।
आदित्य, मिस्टर नीरो, ऑफिस में जहाँ तक मुझे पता है तीन डिपार्टमेंट में सेक्रेटरी की ज़रूरत थी, तो मिस मिश्रा किस बॉस के अंडर है? नीरो, सर मेरे अंडर। आदित्य कुछ सोचते हुए, नीरो मिस मिश्रा को अभी मेरे सेक्रेटरी के लिए अपॉइंट कीजिए। नीरो आदित्य को घूरते हुए, but sir how can possible? इस पोस्ट के लिए हायर स्टडीज़ और एक्सपीरियंस की ज़रूरत है, but miss Mishra freshers, so how can? Aditya, according to me the strongest and first skill of a secretary is his communication skill, and Miss Mishra is excellent in this skill, so do as you are told. Udit जो अभी तक चुपचाप खड़ी थी, जब उसने ये सुना कि वो मास्टर सिंघानिया के अंडर काम करने वाली है तो उसने ये जॉब ना करने का मन बना लिया। Udit, I am sorry sir, but मैं आपके अंडर काम नहीं करना चाहती, so I resign my job. Aditya मुस्कुराते हुए, तुम्हारे सॉरी और रिजाइन दोनों वेस्ट हैं, क्योंकि अब तुम तीन महीने के पहले ये जॉब ड्रॉप नहीं कर सकती। आदित्य ने उदित का चेहरा देखा जो डर की वजह से सुर्ख और लाल हो चुका था। उसने आगे बोलते हुए, शायद ज्वाइनिंग कॉन्ट्रैक्ट ठीक से पढ़ा नहीं तुमने। ये कंपनी तीन महीने का बॉन्ड साइन करवाती है, तो तुम्हारी मर्जी हो या ना हो तुम्हें अब ये जॉब करनी होगी। ये सब बोलते हुए आदित्य के चेहरे पर एक खुशी थी, जैसे उसे वो खिलौना मिल गया हो जिसे वो तोड़ना चाहता है। Neeru, but sir. Aditya, no but, तुमसे जितना कहा गया उतना करो। नीरो के पास अब कोई ऑप्शन नहीं था। उसने सर झुकाकर कहा, ओके सर। मिस मिश्रा आइए, मैं आपको सर का काम समझा देता हूँ। उदित उदास होकर, जी सर। उदित और नीरो आदित्य के केबिन से बाहर आते हैं। नीरो, आपको क्या ज़रूरत थी आदित्य के केबिन में जाने की? एक बार कम से कम एक बार तो सर उठाकर नेम प्लेट पढ़ लेती आप। नीरो को इस वक्त उदित पर गुस्सा आ रहा था और उदित को खुद और खुद की किस्मत पर। उदित मन ही मन में, ये मास्टर सिंघानिया जब से हमारी ज़िंदगी में आए हैं सब बुरा ही बुरा हो रहा है। पनौती कहीं के, इनके रहते कुछ सही भी हो सकता है क्या? ना बात करने का सलीका और ना ही तहजीब। लगता नहीं इनकी माँ ने इन्हें कुछ सिखाया होगा, तभी तो हुक्म ऐसे चलाते जैसे शहंशाह सिंघानिया हो। हे माता रानी, अब हमारा क्या होगा? बहुत बोलते हैं ना दी को कि हमसे खुश रहना सीखे, इसी की सज़ा मिली है हमें। अब आज से खुशियाँ हमसे कोसों दूर भागेगी। आप क्या कहेंगे हम दी से, हम अच्छे से जानते हैं ये सेक्रेटरी का नाटक पक्का इन्होंने जानबूझकर किया है हमें परेशान करने के लिए।
अपनी इसी उधेड़ बुन में खोई हुई वो कब सीढ़ियों के करीब आ गई उसे पता ही नहीं चला। उसने पैर बढ़ाया, पैर सीढ़ियों पर टेढ़ा पड़ा। उदित सीढ़ी से गिरने वाली होती है कि नीरो उसे पकड़ लेता है। उदित डर के मारे अपनी आंखें बंद कर लेती है। नीरो जब उदित को ऐसा देखता है तो देखता ही रह जाता है। सच में वो कितनी मासूम थी। नीरो को उदित में एक मासूम बच्ची नजर आती है। आदित्य अपने केबिन से ये सब देख रहा होता है। उसे नीरो का उदित के करीब जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। उसने जब दोनों को ऐसे देखा तो उसे बेहद गुस्सा आया, जबकि इसकी वजह वो खुद भी नहीं जानता। ऐसा नहीं था कि उसे नीरो से कोई जलन थी, पर पता नहीं क्यों उदित को किसी और के साथ ऐसे देखकर उसे अच्छा नहीं लगा। उसे उदित पहली नज़र में ही अच्छी लगी थी, खासकर उसका उसके आगे बिना किसी डर के बोलना। वो अब तक कई लड़कियों से मिला था, लेकिन हर किसी ने सिर्फ उसका पैसा देखा था। वो आदित्य के करीब रहना चाहती थी क्योंकि वो अमीर था, लेकिन उदित अलग थी। ये जानने के बाद भी कि वो आदित्य राय सिंघानिया है, उसने गिव अप नहीं किया और पूरी हिम्मत से टिकी रही। हाँ, उदित ने आदित्य की इंसल्ट की थी, ये बात उसके मेन ईगो पर लगी थी, इसलिए वो उसके साथ ऐसा बिहेव कर रहा था। उदित को अपनी सेक्रेटरी की जॉब भी उसने उसे अपने पास रखने के लिए ही दी थी, बस ये बात उसका ईगो नहीं मान रहा था। आदित्य, मिस मिश्रा को आज के इवेंट की फाइल लेके मेरे केबिन में आने को कहो। नीरो उदित से हंसते हुए, इतनी बहादुर हो तो डर से आंख क्यों बंद कर ली? कभी कभी खतरों का सामना करना चाहिए। उदित, बहादुर तो हैं, पर आजकल हमारे साथ हादसे ज़्यादा होने लगे हैं। उदित आदित्य की केबिन की तरफ देखकर कहती है, और दूसरी बात, हमें ऊंचाई और अंधेरे से डर लगता है। दोनों हंसने लगते हैं। तभी रेनी ऑफिस की रिसेप्शनिस्ट, मैम आपको सर ने अभी केबिन में बुलाया है। नीरो, जाइए मिस मिश्रा, आपके बॉस ने आपको याद किया है। उदित, हाँ कोई नया ताना याद आ गया होगा उन्हें, इसलिए हमें बुलाया है। कहते हुए उदित रेनी से फाइल लेती है और आदित्य के केबिन में जाती है। उदित, मैं come in sir? Aditya, yes come in. So miss Mishra, आपको अभी द्वारकापुरी के पास वाले ऑफिस जाना है, जहां कल इवेंट होने वाला है, वहां के अरेंजमेंट करने हैं। और हाँ, उसके पास एक बिल्डिंग है जो नए ऑफिस के लिए तैयार की जा रही है, तो वहाँ मेरे केबिन में आपको सारी चीज़ें ठीक से रखवानी है। ओके मिस मिश्रा। आदित्य ने घड़ी की तरफ देखा तो चार बज रहे थे। फर्स्ट डे ज्वाइनर के लिए ये काम ज़्यादा था, पर आदित्य का गुस्सा अभी उसे कुछ भी सोचने नहीं दे रहा था। उदित अभी वहीं खड़े होकर घंटे काउंट कर रही थी कि आदित्य ने उसे देखकर कहा, अगर यहाँ से हिली तो शायद काम भी जल्दी हो जाए। उदित नीचे आती है। उसे उतरे चेहरे के साथ नीचे आते देख नीरो अपने केबिन से निकलकर उसके पास आता है।
नीरो, क्या हुआ, फिर से कुछ कहा उसने? उदित ने नीरो को सारी बातें बताई जो आदित्य ने उसे करने को कहा था। नीरो मन में, इसका कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, जानता है वो यहाँ नहीं है, फिर भी इतना काम दे दिया कि सात बजे के पहले ख़त्म नहीं होगा। इसने दी से वादा किया था, फिर भी ऐसी हरकतें कर रहा है। इसकी तो आज घर पहुंचकर बताता हूँ। उसने उदित की ओर देखा जो भारी मन से ऑफिस के बाहर जा रही थी। नीरो भागकर उसके पास आया और बोला, आप वहाँ जाएंगे कैसे? उदित, एड्रेस गूगल बाबा बताएंगे और पहुँचाएंगे ऑटो वाले भैया। अब बिना देखे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है तो ये तो करना ही पड़ेगा, फूटी किस्मत मेरी। नीरो, क्यों ना मैं आपको छोड़ दूँ, अभी ऑटो ढूंढने में बेवजह टाइम वेस्ट होगा। उदित, तब तो आपसे अच्छा कोई नहीं है, शुक्रिया आपका। नीरो कार का गेट खोलकर, अभी और भी मौके मिलेंगे आपको मेरी तारीफ़ करने और शुक्रिया अदा करने के, इसलिए अभी ये रहने दीजिए। कुछ ही देर में दोनों इवेंट वाली जगह पर पहुंच जाते हैं। नीरो उदित के साथ उतरकर वहाँ की कई चीज़ों को करने में उसकी मदद करता है। तभी नीरो को किसी का कॉल आता है, वो उससे बात करता है और फिर उदित के पास आता है। नीरो, उदित मुझे अभी जाना होगा, लेकिन जब आपका काम पूरा हो जाए तो मुझे एक कॉल कर लीजिएगा, मैं आ जाऊंगा। उदित, ठीक है, आप आराम से जाइए। नीरो चला जाता है। इधर उदित सारे अरेंजमेंट करवा के वर्करों को घर भेज देती है और ख़ुद उस बिल्डिंग में जाकर आदित्य के ऑफिस की चीज़ों को सही से लगाने लगती है। आदित्य अभी भी ऑफिस में बैठा है। उसने उदित को वहाँ भेज तो दिया था, पर उसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। घड़ी में रात के साढ़े नौ हो रहे थे। वो उदित के पास फ़ोन करने के लिए अपना फ़ोन उठाया है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि उसके पास तो उसका नंबर ही नहीं है। आदित्य अपने मन में, ज़रूर नीरो के पास मिस मिश्रा का नंबर होगा, आखिर दोनों में अच्छी खासी दोस्ती हो गई है। मैं उसे फ़ोन करके पूछने को कहता हूँ कि मिस मिश्रा घर पहुँची या नहीं। अभी उसने नीरो का नंबर डायल ही किया था कि उसे फ़ोन की आवाज़ सुनाई देती है। आदित्य टेबल पर रखे फ़ोन को उठाकर देखता है। उसे याद नहीं आता ये फ़ोन किसका है, क्योंकि उसके ऑफिस में तो किसी के पास भी इस मॉडल का फ़ोन नहीं है। तभी उसका ध्यान उदित पर जाता है। आदित्य, शायद ये मिस मिश्रा का है, हो सकता है फ़ोन भूल गई हो और चेक करने के लिए कॉल कर रही हो। आदित्य फ़ोन पिक करके, हाँ मिस मिश्रा। फ़ोन की दूसरी तरफ से सुहाना की आवाज़ आती है, आप कौन? उदित कहाँ है इस वक्त? आदित्य, मैं आदित्य राय सिंघानिया, और उदित कहाँ है से आपका क्या मतलब है? क्या वो अभी तक घर नहीं पहुंची? सुहाना, जी नहीं, वो अभी तक घर नहीं आई है। इतनी रात तक कौन ऑफिस वर्क कराता है अपने क्लाइंट से? कहाँ है वो इस वक्त? अभी तक तो उसे घर पर होना चाहिए था। आदित्य, मतलब अभी वो घर नहीं गई तो कहाँ होगी इस वक्त? ये सब सोचते सोचते आदित्य परेशान हो जाता है, लेकिन अपनी परेशानी सुहाना को महसूस नहीं होने देता है। आदित्य, मुझे लगता है वो दूसरे डिपार्टमेंट में है और फ़ोन यहीं छोड़ कर गई है। मैं थोड़ी देर में आपकी बात उनसे करवाता हूँ। सुहाना, मिस्टर सिंघानिया, अगर हम आपसे कोई बात कहें तो मानेंगे क्या? वैसे हम ये आपसे नहीं कहते, लेकिन काफ़ी लेट हो गया है तो कहना पड़ रहा है। आदित्य, आप मुझसे बड़ी हैं, बिल्कुल कह सकती हैं। सुहाना, सर वो क्या है ना, अभी दिल्ली आए हैं, हमें चार दिन हुए हैं और हमें नहीं लगता इस वक्त दिल्ली लड़कियों के लिए सेफ़ है, खासकर यहाँ के न्यू रेजिडेंट्स के लिए। हो सकता है अभी उसे कोई ढंग का ऑटो वाला नहीं मिले और वो इतनी ज़िद्दी है कि किसी से हेल्प लेगी भी नहीं। तो क्या आप सिर्फ आज के लिए उसे घर तक छोड़ दीजिएगा प्लीज़? हम जानते हैं आपके लिए ये आसान नहीं होगा, फिर भी। आदित्य, यू डोंट वरी, मैं उसे घर तक छोड़ दूंगा। आदित्य फ़ोन रखते हुए, ये लड़की सच में पागल है। जब इसे दिल्ली के बारे में कोई ख़ास जानकारी नहीं है तब ये लड़की गई कहाँ होगी? फ़ोन भी यहीं छोड़ गई है। क्या है ये लड़की, इतना इनरिस्पॉन्सिबल कौन होता है यार? कुछ नहीं तो अपने फ़ोन का ध्यान तो रखना ही चाहिए। बोलते टाइम टू ज्ञान इतना देती है जैसे खुद कभी कोई गलती ही नहीं करती होगी। इतना कहकर उसने उदित का फ़ोन जेब में डाला और जल्दबाजी में ऑफिस के बाहर निकल आया। उसने अपनी कार का गेट खोला और बैठ गया। अब आदित्य जल्दी से जल्दी उदित को सही सलामत देखना चाहता था। आदित्य ने जल्दी से नए ऑफिस की तरफ गाड़ी दौड़ा दी। आदित्य कार को फुल स्पीड में भगाया जा रहा था। रात के वक्त वैसे भी इस एरिया में ट्रैफिक कम ही होता है। उसका दिल इतनी ज़ोर से धड़क रहा था मानो बता रहा हो, मैं भी हूँ तेरे अंदर। आदित्य अभी तक उदित का ब्लेम कर रहा था, लेकिन उसके दिल में ये बात थी कि गलती उसकी है। उसे उदित को ऐसे किसी जगह नहीं भेजना चाहिए था जो उसके लिए पूरी तरह से अनजान थी। अगले ही पल आदित्य की कार उसके नए ऑफिस के बाहर खड़ी थी। बिना एक पल गंवाए आदित्य कार से बाहर निकला और उदित को ढूंढने लगा। बहुत देर तक आवाज़ लगाने के बाद जब उदित उसे नहीं मिली तो उसे लगा कि हो सकता है देर होने की वजह से शायद वो घर की ओर चली गई हो। ये सोचते ही जैसे वो कार में बैठने वाला था तभी उसकी नज़र बगल की बिल्डिंग पर गई जहाँ से उदित का दुपट्टा उड़ रहा था। आदित्य तेजी से उस बिल्डिंग के थर्ड फ्लोर की ओर दौड़ा। एक घंटा पहले उदित जब इवेंट वर्क कंप्लीट करके आदित्य का ऑफिस देखने गई तो गलती से पास वाली बिल्डिंग में चली गई थी, क्योंकि वहाँ की अधिकतर बिल्डिंग की बनावट लगभग एक जैसी थी। लेकिन वो नहीं जानती थी कि उस बिल्डिंग में अभी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था, जिसकी वजह से इस बिल्डिंग में कोई भी हादसा हो सकता था। आदित्य को ये बात पता थी, इसीलिए आदित्य उस ओर जल्दी से गया।
इस वक्त आदित्य बड़बड़ाते हुए सीढ़ियों से होता हुआ ऊपर की ओर बढ़ने लगा। सच में ये लड़की बददिमाग है, जो गलती इसने सुबह ऑफिस में की थी वही यहाँ पर भी कर दी। आदित्य जब वहाँ पहुँचा तो देखा तो उदित बेहोश होकर नीचे गिरी थी। उसके माथे से खून बह रहा था, शायद ऊपर की छत से कोई ईंट उसके ऊपर आ गिरी। आदित्य ने संभाल कर उसे उठाया और उसे गोद में लिए ही सीढ़ियों से होता हुआ नीचे आकर सीधा कार के पास आ गया। उसने कार का गेट खोलकर उसे बगल वाली सीट पर बिठाने की कोशिश की। वो उसे जैसे ही बिठाता है तो उदित उसका शर्ट पकड़कर खींच लेती है। उदित के पकड़ने की वजह से वो उसकी तरफ झुक जाता है। आदित्य उदित के एकदम करीब आ जाता है, इतने कि उदित की साँसें उसे अपने चेहरे पर महसूस होने लगती है। आदित्य उदित के इतना पास होने से थोड़ा अनकंफर्टेबल हो जाता है। वो उसे बगल की सीट पर बिठाकर अपनी सीट पर आ जाता है और जल्दी से हॉस्पिटल की ओर बढ़ जाता है। उदित को एग्जामिन करने का बाद डॉक्टर आदित्य को बताते हैं कि सुबह से कुछ ना खाने की वजह से और माथे पर ईंट के लगने की वजह से वो बेहोश हो गई है। चोट ज़्यादा नहीं लगी है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी कमजोरी है। अगर पॉसिबल हो तो इन्हें तुरंत कुछ खिला दें, मैं इनके लिए कुछ दवाएं लिख देता हूँ। Aditya, okay doctor, thanks. Doctor के जाने के बाद आदित्य कुछ खाने के लिए लाने जाता है। कुछ देर में उदित को होश आता है तो वो खुद को हॉस्पिटल में पाती है। वो बेड से उठने ही वाली होती है कि उसके पास डॉक्टर आते हैं। डॉक्टर, कैसी हैं आप? उदित माथे को छूकर, हम अब ठीक हैं, बस हल्का सा दर्द हो रहा है। डॉक्टर, मुझे यहाँ कौन लेकर आया है? डॉक्टर, मिस्टर सिंघानिया, शायद आप बेहोश हो गई थी ऑफिस में और आपको चोट भी आई है, वैसे ज़्यादा नहीं लगी है। उदित मन ही मन में, लगता है नीरो सर वहाँ पहुँच गए थे। फिर डॉक्टर की ओर देखकर, क्या मैं घर जा सकती हूँ डॉक्टर? डॉक्टर, जी ज़रूर जा सकती हैं, पर पहले कुछ खा लीजिए। तभी डॉक्टर की नज़र पीछे से आते आदित्य पर पड़ती है। ये लीजिए मिस्टर सिंघानिया भी आ गए हैं। उदित अपना मुंह छिपाते हुए, तो मुझे यहाँ ये लेकर आए हैं? ए माता रानी, आपको भी जरा सा सुकून नहीं है, जब देखो तब इस मॉन्स्टर को हमारे सामने लाकर खड़ा कर देती हैं। कसम से कह रहे हैं, जल्दी से इनसे हमारा पीछा छुड़वा दीजिए, वरना हम आपसे बात नहीं करेंगे। आदित्य चिप्स और चॉकलेट की थैली उदित को देते हुए मन ही मन में, मुझे गाली देना बंद करो, लो कुछ खा लो, फिर तुम्हारे घर चलते हैं। उदित, मेरे घर आप क्यों जाएंगे, और हमें बाहर की चीज़ें खानी नहीं पसंद, तो हम अपने घर की ही खाएंगे। थैली के अंदर झांकते हुए उदित ने कहा। आदित्य को सुहाना की बात याद आई, ये लड़की बहुत जिद्दी है। आदित्य, मुझे तुम्हारी दी ने तुम्हें सही सलामत घर पहुंचाने की जिम्मेदारी दी है, इसलिए मैं तुम्हें लेकर घर जाऊंगा। उदित उठने की कोशिश करते हुए, हम अकेले चले जाएंगे, कोई बच्चे थोड़े हैं। उदित जैसे ही एक कदम चलती है लड़खड़ा जाती है। आदित्य उसे संभाल कर वापस बिठाते हुए, एक कदम तो चला नहीं जा रहा है और घर जाने की बात कर रही हो।
चलो अब जल्दी से ये चिप्स के पैकेट्स ख़त्म करो और फिर जाकर कार में बैठो। उदित, हम पूरी रात बाहर रोड पर बैठे रहेंगे, पर आपके साथ घर नहीं जाएंगे। आदित्य, अगर तुम्हारी दी से प्रॉमिस नहीं किया होता तो अभी यहीं छोड़कर चला जाता, बट आदित्य कभी अपने प्रॉमिस नहीं तोड़ता, बस इसलिए ये बर्दाश्त कर रहा हूँ। उदित, किसने कहा है आपको कि आप यहाँ खड़े रहें? हम वैसे भी आपके साथ जाने से रहे। उन दोनों की लड़ाई देखकर डॉक्टर कहता है, क्या आप दोनों कपल्स हैं या आपकी शादी होने वाली है? दोनों साथ में? बिल्कुल भी नहीं, कभी भी नहीं। डॉक्टर, अभी तक शक था, अब यकीन हो गया है। आदित्य को अब गुस्सा आने लगा है, इसलिए एक हाथ से उठाकर उदित को कंधे पर डाल लेता है और दूसरे से वो थैली लेकर कार तक आता है। कार का गेट खोलकर वो पहले थैली रखता है, फिर उदित को बिठाकर उसे सीट सीट बेल्ट लगाकर जल्दी से डोर लॉक कर देता है। उदित अपना सीट बेल्ट खोलते हुए, मिस्टर सिंघानिया, ये आप क्या कर रहे हैं? मुझे नीचे उतारिए जल्दी। आदित्य, मुझे भी शौक नहीं है तुम्हें उठाने का, घर पहुंचते ही उतार दूंगा। आप अपना मुंह बंद करके बैठो शांति से, ये दिल्ली है, तुम्हारा लखनऊ नहीं, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। चिप्स के पैकेट खोलकर उसे उदित के मुंह में रखकर, अब आराम से इसे खाओ, मेरा सर नहीं, समझी? उदित खुद को थोड़ा कमज़ोर फील कर रही थी और उस पर आदित्य की बड़ी बड़ी आंखों और उसकी बात ने थोड़ा डरा दिया था, इसलिए वो चुप हो गई और सीट से सर टिकाकर चुपचाप चिप्स खाने लगी। आदित्य को रास्ता नहीं पता था। उसने एक नज़र उदित की ओर देखा जो किसी बच्चे जैसे पैकेट को देखकर थोड़ा थोड़ा चिप्स खा रही थी ताकि वो जल्दी ख़त्म ना हो जाए। उसके खड़ूस चेहरे पर इस वक्त हंसी आ गई। तभी उदित ने उसकी ओर देखा और उसने अपना चेहरा सामने की ओर करते हुए कहा, अगर रास्ता बताने का काम कर दोगी तो शायद तुम्हारे घर जल्दी पहुंच जाए और मुझे तुमसे छुटकारा मिले। उदित अभी आदित्य के इस बात का जवाब देकर बात बढ़ाना नहीं चाहती थी, इसलिए उसने उसकी कार में बुआ के घर की डिटेल्स फीड की और खुद आंखें बंद करके सीट से सर लगा के चुपचाप आंखें बंद कर ली। बुआ के घर पहुंचकर आदित्य ने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन उसके मासूम चेहरे को ऐसे देखकर उसका मन नहीं किया उसे उठाने का। उदित ने अपने तरफ की खिड़की खुली रखी थी, इस वजह से उसके सारे बाल उसके चेहरे पर बिखर कर आ गए थे। आदित्य ने उसके बालों को उसके कान के पीछे किया और बाहर आकर सुहाना को कॉल किया। सुहाना बाहर आई तो देखा उदित सो रही थी। वो उदित को उठाने लगी, लेकिन वो तो उदित थी। एक बार छः महीने के पहले कुंभकर्ण उठ जाए, लेकिन मजाल है कि उदित मैडम को कोई उनकी नींद से जगा दे। उदित को ना उठता देख आदित्य ने सुहाना को रोककर खुद उदित को गोद में उठाकर बिस्तर तक ले गया। वो जब उदित को लिटाने लगा तो उसने देखा उदित ने फिर से उसका कॉलर पकड़ रखा है। उसकी इस हरकत पर उसे फिर से हंसी आ गई। उसने उसके हाथों से अपनी शर्ट छुड़वाई और जाने लगा। तभी उदित ने नींद में कहा, दी, मॉन्स्टर सिंघानिया जो ने जो चॉकलेट दी है वो सिर्फ मेरी है, आप उनमें से एक भी मत खाइएगा। आदित्य, तो मिस मिश्रा ने मेरा नया नामकरण किया है?
मॉन्स्टर वैसे सूट करता है मुझ पर, कहते हुए वो बाहर आ गया। उसने दवाओं का पैकेट सुहाना को देते हुए कहा, इसमें मिस मिश्रा की दवाइयाँ हैं, कुछ खिलाकर उन्हें खिला दीजिएगा। इतना कह आदित्य अपने कार में बैठने ही वाला होता है, तभी पीछे से सुहाना की आवाज़ आती है। सुहाना, आपके बारे में उदित ने हमें कई बातें बताई हैं। आदित्य कार से निकलकर कार के गेट से टिक कर खड़ा हो जाता है। अगर इसने बताई होगी तो अच्छी बातें तो नहीं बताई होगी। सुहाना आदित्य के पास ही कार से सटकर खड़ी होकर, सही कहा आपने, हमारी बेटू थोड़ी अलग है। आदित्य, थोड़ी नहीं पूरी अलग है, या कह लीजिए पागल है। कभी दीवार कूदती है तो कभी चीज़ें गिरा देती है, जहाँ जाने को कहो उसे छोड़कर हर जगह चली जाती है। सुहाना, पर यही बात इन्हें स्पेशल बनाती है, ये बहुत स्वाभिमानी है, थोड़ी जिद्दी भी है, गुस्सा तो इतना है कि क्या बताएं। हम यहाँ बुआ के यहाँ आए हैं सिर्फ कुछ दिनों के लिए ही, लेकिन फिर भी उन्होंने यहाँ आने से पहले ही जॉब के लिए अप्लाई कर दिया था और देखिए अब ये जॉब कर रही हैं, वरना जॉब करने की कोई ज़रूरत नहीं है इन्हें। यहाँ बुआ की अच्छी खासी साड़ियों की दुकान है। सुहाना आदित्य के मन से उदित के लिए जो गुस्सा था उसे कम करना चाहती थी, इसलिए ये सब उसे बता रही थी। आदित्य अब धीरे धीरे उदित को समझने की कोशिश कर रहा था। सुहाना, दरअसल उदित हमारी सगी बहन नहीं है, वो हमारी मौसी की बेटी है। जब ये बहुत छोटी थी तब इनके माँ पापा की डेथ हो गई थी। ये जॉब इसलिए करती है ताकि कोई इन्हें ये ना कह पा कह सके कि ये पापा के ऊपर बोझ है। हमसे पूरे चार साल की छोटी है, पर खुद को हमारी अम्मा समझती हैं। उस दिन आपके फंक्शन में भी ये जानबूझकर नहीं गई थी, उस दिन हमारी शादी थी। इतना कहकर सुहाना चुप हो गई। शायद कोई दर्द नया हो गया था। आदित्य सुहाना को देखते हुए, आपकी शादी? आदित्य बोलते बोलते रुक गया। सुहाना, हाँ, हमारी शादी में डेकोरेशन का काम उन्हीं काका को दिया गया था जिन्हें आपके आदमियों ने पहले फैक्ट्री की सजावट के लिए बुला लिया था। वो बस वहाँ उन्हें जल्दी लाने के लिए गई थी। आदित्य ने सुहाना की ओर देखा, वो कहीं से शादीशुदा नहीं लग रही थी। सुहाना, आप यही सोच रहे हैं ना कि शादी थी तो हम यहाँ कैसे हैं? दरअसल ऐन मौके पर हमने शादी तोड़ दी। Aditya, I am so sorry. Aditya को सुहाना के लिए बहुत बुरा फील हो रहा था। सुहाना, कोई बात नहीं, वो बीती बातें हैं। हम आपसे बस ये कहना चाहेंगे कि वो दिल की बुरी नहीं है, बस अपने इंसल्ट उनसे बर्दाश्त नहीं होती है। और जहाँ तक हम समझ पा रहे हैं कि आप भी वैसे नहीं हैं जैसे कि हमें बेटू ने बताया था। आई थिंक सिचुएशन ही वैसी होगी जो आपने एक दूसरे के लिए गलत इमेज बना ली है। आदित्य मुस्कुराते हुए, आप अपनी बातें दूसरों को कितनी आसानी से समझा दिया करती हैं, बिल्कुल हमारी दी की तरह। सुहाना, अगर आप चाहें तो हमें भी दी बोल सकते हैं, हम बुरा नहीं मानेंगे। सुहाना मुस्कुराते हुए कहती है। आदित्य, जरूर दी, बट आप ये बात मिस मिश्रा से नहीं कहेंगी, ये हमारा सीक्रेट होगा। तभी उन्हें उदित की आवाज़ आती है, शायद वो उठ गई थी और उसे भूख लगी थी।
सुहाना, मिस्टर सिंघानिया हम जाते हैं, वो क्या है ना, बेटों से भूख नहीं बर्दाश्त होती है। हाँ रात काफ़ी हो गई है तो आप भी घर चले जाइए और संभल के जाइएगा। आदित्य, अगर आप मेरी दी हैं तो मैं मिस्टर सिंघानिया कैसे हो गया? आप आदि बोलिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। स्माइल करते हुए कहता है उदित, दी दी कहाँ हैं आप? आदित्य, जाओ दी, भुक्खड़ बुला रही है आपको, मैं जाता हूँ। सिंघानिया मेंशन, वंदना, नीरो और आकाश आदित्य का डिनर के लिए वेट कर रहे हैं। आकाश, दी ये भाई कब आएंगे? नीरो, बेटा भुक्खड़ रुक जा थोड़ा, आता ही होगा, वैसे भी उसे भूख कहाँ होगी, आज तो वो उदित जी का दिमाग खा रहा होगा, है ना दी? नीरो वंदना की ओर देखकर कहता है, उसने आज की सारी बातें वंदना को पहले ही बता दी थी। वंदना, सही कहा छोटे, हम भी उदित जी के बारे में ही सोच रहे हैं, बेचारी कैसे किया होगा आज का काम। वंदना की बात सुनकर नीरो को जैसे झटका लगता है। अरे दी, वो पता नहीं घर पहुंची कि नहीं, मैंने उनसे कहा था कि काम ख़त्म करके मुझे कॉल कर देना, उनका कॉल तो आया नहीं, मैं भी ऐसा उलझा कि भूल ही गया उन्हें। वंदना, तो कॉल करो उन्हें छोटे, हमारी तरफ से ऐसे मत देखो। नीरो उदित के पास कॉल करता है, कॉल सुहाना उठाती है। सुहाना, हाँ कौन बोल रहे हैं आप? नीरो एक पल के लिए तो सुहाना की आवाज़ सुनकर खो जाता है, पर फिर उसकी आवाज़ से जैसे जाग जाता है। नीरो, आप कौन? सुहाना, हम उदित की बड़ी बहन, आप कौन है? नीरो, नीरो सिंघानिया, पूछना था कि उदित जी घर आ गई? सुहाना, हाँ अभी आदि, मतलब मिस्टर सिंघानिया छोड़ के गए हैं। नीरो, ठीक है, उदित जी को बोलिएगा कि कल मिलेंगे। सुहाना, ओके। नीरो फोन रख के वंदना की तरफ देखकर, दी आपके भाई साहब तो उदित जी के घर पहुंच गए। वंदना शौक होकर, क्या बात कर रहे हो छोटे, आदि वो भी सीधे उदित जी के घर? नीरो, अभी तो बताया दी, यही बात कर रहे हैं। वंदना कुशन से नीरो को मारते हुए, मजाक नहीं छोटे, सच बताओ क्या बात है, क्या कहा उदित जी ने? नीरो, फोन उदित जी ने नहीं, उनकी बहन ने उठाया था। ये कहकर नीरो वंदना को सुहाना से की हुई बातें बताता है। वंदना सोचते हुए, हाँ छोटे छोड़ने तो गए थे, पर क्यों? तभी आकाश बोलता है, कुछ तो गड़बड़ है दीदी। नीरो, ये इंस्पेक्टर प्रद्युम्न बनना बंद कर, समझा? आकाश मुंह पे उंगली रखते हुए, ओके सॉरी बड़े भैया। तभी आदित्य की कार की आवाज़ आती है तो नीरो कहता है कि आप लोग टेंशन ना लो, रिपोर्टर नीरो कुछ देर में सारा समाचार बताएंगे। तभी आदित्य घर में आता है। आगे की कहानी जानने के लिए सुनिए अगले भाग में। क्या आप अगला भाग सुनना चाहते हैं? तो comment में यस जरूर लिखिएगा। Thank you.